हाई गाईज माई नेम इस्टिरान एन वेलकम तो डूर्पिंग डेक आज हम बात करने वाले हैं वर्चौल आधार आईडी के बारे में इसको कैसे यूज किया जा सकते हैं और इसके क्या-क्या फाइदेग है कि आप सब्सक्राइब करें और एसे में आपने बहुत सारी बाते भी सुनी होगे जैसे के आजर काड डेटा लीग हो गया तो इसे में सुचते हैं हमकी आजर काड शेर करना ठीक रहेगा या नहीं रहेगा तो ऐसे को और कम करने के लिए यूवाइडिय ने वर्चौल आईड में आएगा देखो बेसिकली वर्चुल आधार आईडी आपको जो 12 डिजित आधार आईडी है उसको चुपा देगा तो ऐसे सेनारियों में आपका जो ओरिजनल आधार आईडी है वो कभी सामने ही नहीं आएगा आपकी जो भी इंफोर्मेशन है वो सिक्योर रहेगी और सिर्फ लिमिटेड इंफोर्मेशन रहेगी जैसी कि आपका नाम डेट ऑब बर्थ या फिर फोटोग्राफ और थोड़ी से लिमिटेड इंफोर्मेशन जैसी कि आपका एड्रेस भी हो गया और इसमें सबसे बड़ी बात यह जो वर्चुल आधार आईडी है एक सिर्फ टे लिमिटेशन नहीं रहेगी मैं आपको खुद पर्सनली रिकमेंड करूंगा कि आप हर जगह पे नया एक वर्चुल आईडी यूज करो ताकि आपका डेटा लीक ना हो और आपका डेटा पूरा का पूरा सीक्यूर रहे और हां आप यह सर्वीस फॉस्ट मार्च दो अजार 2018 से यूज कर पाएंगे आपको अगर वर्चुल आईडी क्रियेट करना है तो यू आईडी यू ओफिशल वेबसाइट से या फिर ऑफिशल एप से आप इसको जनरेट कर सकते हैं और यह वर्चुल आईडी सिर्फ आप ही खुद क्रियेट कर सकते हैं और ऑफिशल ने यह कन्फरम किए है कि 1st j late April 2018 से सभी कंपनीयों को एक कंपलसरी रहेगा वर्चुल आईडी यूज करने के लिए और जो भी यूजर है हम नॉर्मल यूजर से वह यॉजर्स यू फिर कर सकते हैं और यूज भी कर सकते हैं पर कंपल सरी एक जुलाई 2018 से सभी कंपनियों को यूज करना होगा I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा if you like that video please hit that like button and share a video please don't forget to subscribe channel if you have any suggestion or query please comment down below till then have a great day see you in my next one bye